नमस्कार आप सबी का स्वागत है वेकेंसी एरा एज्यूकेशन में तो दोस्तो आज फिर से हम एक और अच्छी भरती के उपर जर्चा करने वाले हैं जैसे कि आपको बताते कि दिसंबर महा में इसकी एक और भरती निकली थी उसकी एकजाम अभी हो रही है परजेंट में और ये गोवा सिप याड लिमिटेड जो आप अच्छे से जानते होंगे क्योंकि इसकी काफी जैसे बोंबे की बात करें तो वहां से भी इसके भरतीया न मिल रहा है अगर आप गोवा सिप याड लिमिटेड में नोकरी करना चाहते हैं भार सरकार द्वारा तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं आवेदन करने की परिग्रिया इसके सुरू हो चुकी है और इसमें ITI NCVT Only 4 डिप्लोमा और 2-3 एर्स का डिप्लोमा ट्रेड के अनु सारी पोस्टे डिवाइड की गी है साथ ही हम उन स्टुडेंटों की बात करें बीए सी बीकॉम बीए वगरा तो उनकी अलग पोस्ट हैं इसमें तो वो भी आपको यहां पे क्लियर करवाएंगे तो दोस्तों मैं पूरा क्लियर इस वीडियो के जरे करवाने वालों आपके जो भी सवाल हैं वो मैं सारे गोवा सिल्फ यार लिमिटेड के बारे में पदो की सेंक्या के बारे में जानकारी दूँगा अगर आप इसमें नोकरी करना चाहते हैं पर्मानेट जोब है किसी पर करका कोई अप्रेंटिस नहीं है और देखते हैं आगे समें क्या होता है बेल आइकन को उन कर लीजिएगा आने वारे लेटेस्ट नोट्रिफिकेशन सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते जो चले दोस्तों सुरू करते हैं आज की इस वेकेंशी को लेकर आखिर नोट्रिफिकेशन किस लेवल का है तो दोस्तों हम इसके ऑफिसली विविशेट के बार सायक और अन्य पदों पे उनलाइन आवेदन कर सकते हैं तो यह पांच फरवरी को पब्लिक ही जारी हुआ था और गोवा सिप्टियार में आप अगर नोगरी करना चाहते हैं तो यह जरूर कीजिएगा क्योंकि इसमें गोवा सिप्टियार लिमिटेड सी एसल में मसीन अगरी की एक मार्च है तो आप इसमें ध्यान रखें गोवा सिप्टियार लिमिटेड यानि की जी एसल भरती 2020 जिसके अंदर 43 से अधिक पद होंगे जैसे वो इसकी बात करें गोवा में आपकी जोब लोकेशन होगी गोवा सिप्ट लिमिटेड कंपनी में होगी अन्य कार में इनकी मसीनर समंधरी फीडर पाइफ फीडर वेल्डर तो यह पोस्टे आप लोगों के सामने रखी हुई है तो आपको पता चली गया होगा कि क्या होगी सक्से क्यों के ताकि अकोर्डिंग भी आप देख सकते हैं बीटेक मेकेनिकल इंजिनेरिंग प्रोसेसर इंजिने के बात करें तो इसमें टू यहर का आईटियाई मांगा गया है आपके पास अगर किसी भी टू यहर का आईटियाई है तो इसमें आप आवे दिन कर सकते हैं साथ ही एलेक्टरिकल के रूप में टू यहर का अनुबव है तो वो भी आप इसमें लगा सकते हैं इक्रेन ओपर कई इदा किया है इसे दोरान हम एक और के बात करेंं बात करें लिचा TVT या फिर ITI और मसिनर की portrait के अनुसर आपने की वह यह तो आप इसमें लगा सकते हैं मसिनर feeder की बात करें यह अनकी feeders, general feeders, मसिनर feeder, ITI वाले ncvt वाले student इसमें आवधर कर सकते हैं पर पाइफ हीड़ की बिसमें आईट्य मांगेगी यह विल्डर इसमें आइट्य मार्थे wedi इसे दोर आप अगर इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे ये भी हम बताएंगे आपको आप इसका लिंक मैं आपको इसके नीचे हमारे यूटूब चैनल के नीचे प्रोवाइड करवा दूँगा जहां से आप आसानी से से ओन कीजिएगा और सिधा रेजिस्टे कर लें मैं आपको थोड़ा से विग्यापन के उपर जानकारी देदू ताकि आप इसमें होने वाले जो भी एक्जाम पैटर्न आपके एक्जाम कैसे होगी और आपका सेलेक्शन प्रोसेसर कैसा होगा ये भी थोड़ा से अकोडिंग हम पता कर लेते हैं अप्लिकेशन क्या जर्नल एस्टी और सेलेरी यहां पर दी हुई है करीबन 15,600 से लेके 97,000 तक सेलेरी है आयो सेमा की बात कर तो 47 मेकजिमम 38 33 अलग अलग पोस्टों के नसार से अलग अलग ही इसमें सोरी यानि के आयो सेमा दी हुई है तो आप यहां पर धिहान रखें जिसे हम मेकनिकल के बा मसिनर फीडर की बात करें स्टी और एडवलूडी और एस जर्नल के आपे दी हुई है यहां पर देख सकते हैं अपने ट्रेड के अनुसार जो भी होगा अपने ट्रेड के अनुसार ही आप दिन करेंगे तो सारी किलेर्टी में ने आप लोगों के सामने रख दी है अगर फि तो आप इसके अप्लिकेशन फीज के बात करें तो दोस्तो एप्लिकेशन फीज के लिए 500 रुप हैं जिबके कोई परकार किसी परकार का पेमेंट नहीं देना होगा तो दोस्तो यह था इसका पूरा विबरन और आपको यह हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे भी लाइक कर दीजेगा सेर कर दीजेगा और किसी परकार के समझ स्याओ तो हम आपकी जरूर मदद करेंगे थैंकि दोस्तो जैहीं दोस्तो